नमस्कार दोस्तों स्टॉक जिनी के YNLSS in 5 मिनट वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा किस तरीके से हमको अपना सेंटिमेंट रेडी करना है next day की trading के लिए और every single day आप इस तरीके से इस practice को करके आप next day की trading की तयारी कर सकते हो बहुत ही simplified तरीके से रखना है तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि हमें कौन-कौन से जो है तीन-चार point हमें देखने है मैं आपको बता देता हूँ कि यहां पर देखो sentiment मैं यहां लिखा हुआ है simply आपको FI का data देखना है positive है कि negative है OI हमें analysis करना है मैं आपको बता हूँगा भी analysis करके SGX का data देखना है कि positive है कि negative है और उसके बाद हमें देखना है pre opening कि pre opening market में किस तरह की है कि जब market open होगा यह आपको 9 बज़े से लेकि 9 पंदरे के बीच में आपको इसको monitor करना होगा यदि आपको यह समझ में नहीं आ रहा है कि pre opening को कैसे देखना है तो इसके लिए dedicated video मैंने बनाया हुआ है तो आप उसको जाकर देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं किस तरहीं करनी है प्री ओपनिंग का analysis करना है या लाकर आप ऐस को वीडियो में आ जाती है तो मैंने details description में दी दिया है आप जैक चेक कर सकते हैं किस तरहींग mobilize sessions को जोइन कर सकते critics थे है तो सबसे पहले है हम लोग देखेंगे क्या FI का data तो simple है यहां पर हम लोग जाते है FI money control पर मैं देखता हूँ FI इसने क्या किया है तो आप देखो 21 October का idea आप देख रहे हो किस October पर जो है 2818 का जो है selling करी है यानि heavy selling है FI के द्वारा लगातार तीसरे दिन जबरदत selling है that means कि यहां पर हमको simple कुछ नहीं करना यहां पर हमको लिख देना है negative तो यहां पर हमारा जो FI का sentiment है वो negative है now let's come to the OI analysis OI analysis में हम लोगो क्या देखना है यहां पर option chain खुला हुआ है आप यह देख सकते हो यह मैंने जो option chain खुला है यह 28 October का expiry है ATM जो level है हमारा यह है अपना 18,200 तो 18,200 के से इधर हम लोग call side में analysis करेंगे और put side का data को भी हम लोग देखेंगे तो 18,200 पर आप देखे हो यहां पर total OI का जो build up बना हुआ है 84,000 है 60,000 आज edition है यहां पर call writers बहुत strongly यह believe कर रहे हैं कि market जो 18,200 तोटने वाला नहीं है उसके बाद ऊपर के थोड़े से level के आप देखो जब हम intraday में trading करते हैं तो 18,300 पर आप देखो बहुत जबरदस्त यहां पर call writers बैठे हुए है 29,000 आज ही आज में add करे हैं उसके बाद देखो 400 पर जबरदस्त यहां पर 45,000 लॉट्स यहां पर add हुए है total 81,000 यानि हर एक upside level पर call writers का जमावडा दिख रहा है मतलब इधर call side के बात करूं तो यहां स sentiment create हो रहा है कि market बहुत जबर उपर नहीं जाने वाला है उपर जाता है तो वहां से हमें एक opportunity मिलेगी sell on rise की क्योंकि अब हम put side को देखे हैं तो 18,200 पर आप देखो 32,000 एडिशन है 71,000 तो यहां पर आप देखो कि इस वाले level पर यह थोड़ा सा आज जो है comparatively call put काफी कम है औ और नीचे के level पर आप देखो इंद्यमनी में तो यहां पर हमको short covering दिखर यानि put writers ने उतना confidence नहीं दिखाया है तो again जो sentiment create हो रहा है कल के लिए वो एक negative sentiment create हो रहा है बट यहां पर जो 32,000 का जो addition है यह हो सकता है थोड़ा सा हमें कुछ points को उपर लेके जाए nifty को थोड़ा थोड़ा सा उपर लेके जाए nifty को तो शायद हमें वहां पर एक opportunity मिलेगी हम वहां से short कर सेके क्योंकि यहां पर call side में बहुत जबर्दस्त call writer बैठे हैं तो जो भी upside opportunity जाती है इंस data को देखके तो हमें यह लग रहा है कि हमें जो है upside एक opportunity ढूंदनी है यदि market थोड़ा सा पी उपर जाता है तो हमें एक वहां पर sell and rise की opportunity को ढूंदना है तो बहुत ही simple है तो यहां पर मैं analysis देख रहा हूँ यह ओई के साब से जो है negative बता रहा है now let's come to Singapore Nifty Singapore Nifty को भी आप यहां से monitor कर सकते हो simple यहां पर जाओ आप market में जाओ global market में यहां पर जाओ यहां से आप दे यह negative आता है तो already हमारे यह दो fix हैं यह दोनों already negative आ चुके है जिनका बहुत highly weightage है SGX का है मगर SGX देखोगे तो आज भी positive था मगर आज का market सभी को पता है क्या हुआ है आप जाके live में देख सकते हो हम लोग ने किस तरीके से इसका analysis किया है SGX भी यह बड़ी बात हो जाएग यह negative होता है तो भी हमें कोई फरक नहीं पड़ता है तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा क्यों क्योंकि यहां पर आपको levels पता लगेंगे कि क्या levels मिलेंगे यहां पर आपको levels मिलेंगे यह positive है तो आपके लिए better है इसके साब साब का data जा रहा है तो आप उसे साब से trade कर सकत हो यदि नेगेटिव है यह तो यह आलड़ी इसके साथ सा चल रहा है तो हम एक थोड़ा सा वहां पर हम उसको समझेंगे सुबह में कि डेटा किसे साब से आ रहा है तो हम लोग जो है उसके हिसाब से ट्रेड करेंगे बट ओवरॉल यदि मैं बात कुरूं सेंटिमेंट की अभी का जो सेंटिमेंट है वो यह जो सेंटिमेंट है प्रियोपनिंग यह तो हमें कल मिलेगा देखने के लिए तो अभी तो यहां पर हमारे पास डेटा यह है नहीं तो इसको भी यदि मैं ऐसे डाल दूँ एने अभी अभी अविलेबल नहीं है तो अभी त जाता है तो थोड़ा सा डाइसी सेचूशन बनेगा हम डेटा के हिसाब से ट्रेट करेंगे बहुत ही सिंपल है आपको समझ माया होगा कि किस तरीके से हमें सेंटिमेंट क्रियेट करना है कल के मार्केट के लिए FI negative है, OI negative है, SGX अभी तक negative है तो overall data जो negative है OI के analysis के हिसाब से जो भी upside opportunity हमें देखेगी वहाँ पर हम लोगों के लिए हंट करना है और यदि हमारा data जो है support करता है cell on rise तो हमें बेंदा cell on rise ही करना है call by के दरफ नहीं जाना है तो दोस्तो आई होब कि आपको यह OI analysis in 5 minutes का जो वीडियो है आपको पसंद आया होगा मैं कोशिश करूँगा regular basis पे यह 5 minutes का वीडियो आप पोस्ट करने के लिए ताकि आप on the goes को देखें और कल के लिए preparation कर लें तो thank you for watching दोस्तो, have a nice day